हाँ तो आपको परभा है अगर उन्होंने फोन नहीं किया था आप तो कर सकती थी ना मामा जानती है खाला कि इतनी बिमार हैं अभी मेरी फोन पर बात हो रही थी उनसे तोबा तोबा परतन दोदो के मेरी कमर जवाब दे गई है सही कहते हैं बड़ापा सौ बिमारी हों की एक बिमारी है काम करने के लिए हिम्मज जवाब दे गई अब मेरी इपनी काया आपको काम करें इतना बड़ा फरनिष्ट घर मिलरा है नोकर चाकर साथ में मिल रहे है तो क्यों ना-षुक्री कर रही हैं अप अरे मैं क्यों नाशुक्री करने लगी मेरा बस चले कल के जाते आज चले जाए उस बड़े घर में तुम ही उमर की हां में हां मिला रही थी वा अंटी वा ये इल्जाम भी मेरे सर पर मतलब आप मां होकर उसको कन्विंस नहीं कर सकी मैं बीवी होकर अपने सर पर बुराई ले लूँ आप ये सोचें इस घर के लिए लोग साला साल मेहनत करते हैं और इससे कितना फाइदा होने वाला है उमर का अंटी बस सोचें अगर अरसलान भाई की बात मान ली न तो क्या होने वाला है बैटे बिठाई बड़ा सा घर गाड़ी साब देंगे अरसलान भाई बात में पार्टनर्शिप भी दे देंगे बिजनस में सब कुछ प्लेट में रखके मिल रहा है साला साल मेहनत भी नहीं कर मैंना आप माहें वे मुशनल ब्लैकमेल करें उसको मनाए उसे और फिर सूचे कितनी आया अशी ओने वली अमारी तो सूचें आप और कुछ करें सूचें आप कर सकती यह मुझे पता है सिर्फ आप ही उमर को मना सकती आप कोई नहीं मना सकता मझे खाला के घर जाना है तुम्हारी मुहबबत सिर्फ उन्ही के लिए के उत्ती बढ़ रही है जो तुम्हे पोच्छे तक नहीं है मामा क्या मामा कितने दिन हो गए आपा ने तुमसे कुछ पूछा हैदर ने सीधे मूँ बात की नहीं ना बदल गए है मैं बता रही हूँ ना आपा को परवा है और ना हैदर को हाँ तो आपको परवा है अगर उन्होंने फोन नहीं किया था आप तो कर सकती थी ना मामा जानती हैं खाला कितने बेमार हैं अभी मेरी फोन पर बात हो रही थी उनसे क्या उन्होंने तुमसे खुद बात किया जी खाला मेरी खातिर हैदर से लड़ रही है ना खाना खा रही है ना अपनी मैजिसन्स खा रही है जिसके विले से वो बहुत बिमार होगी है मामा याला मुझे तो किसी ने कुछ बताया तक नहीं मैं जरूर तुमारे साथ चलती लेकिन तेमोर वो आजाए यह खुराबिया भजार मसीबते है तुम ऐसा करो तुम जाओ और मेरी तरह से भी पोश्रेना और को ठीक है ना ठीक है मैं अभी बस तैयारो के जारी हूँ ठीक है झाल